जैसे कि आप लोग को पता होगा इंडिया में Motorola तेजी से grow कर रहा है अपने नए-ने स्मार्टफोन को हर साल इंडिया में launch कर रहा है और हाँ 2024 में हमें Motorola के तरफ से कुछ नया देखने को मिलेगा क्यूंकि इंडिया में हमें पहली बार Motorola launch कर रहा है अपना नया Keep It Future 5G Phone जो की काफी interesting price और interesting future के साथ में आपको देखने को मिलेगा साड़ा कुछ इस वीडियो में बात करते हैं इसकी pricing क्या होगी India में कब launch होगा और क्या क्या interesting future देखने को मिलेगा सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी display की बारे में तो आपको 4.5 inches का 720 वाला HD display देखने को मिलेगा नीचे आपको keep it देखने को मिल जाएंगे और pre install बहुत सारी आपको apps देखने को मिल जाएगा जैसलिकि आपको facebook, whatsapp, twitter, instagram, youtube सभी का आपको support देखने को मिल जाएगा wifi, bluetooth, hotspot का support भी आपको देखने को मिल जाएगा 3.5 mm headphone jack का support भी देखने को मिल जाएगा जो कि हर keep it future phone में रहता है तो इसमें भी है उसलिके साथ अगर performance की बारे में बात करें तो आपको Qualcomm Snapdragon 480 का 5G chipset देखने को मिलेगा जो कि ये 5G keep it future phone है तो आपको Qualcomm Snapdragon 480 का 5G processor देखने को मिलेगा जो कि काफी अच्छी बात है अगर camera के बारे में बात कर ले तो आपको rear side में front camera आपको 3.2 megapixel देखने को मिल जाएगा तो काफी अच्छी बात है camera भी आपकोimaramente आपको टिक टक देखने को मिल जाएगा और Motorola कहता है कि आप ये दो दिन तक अराम से इसको यूज़ कर पाओगे, तो मेरे हिसाब से एक दिन तो चल जाएगा, दो दिन तो मुश्किल है, अगर बात करें दोस्तों, इंटर्नल इस्टरोज रेम की बारे में, तो आपको मिलेगा 16GB इंटर्नल 2GB रेम, आपको देखने को मिलेगा, फाइनली अगर बात करें इसकी प्राइजिंग के बारे में, तो ये आपको देखने को मिल सकता है 6999 पे, तो आप लोग नीचे कमेंट करिएगा, अगर Motorola in future, SI Keep It Future 5G Phone लाउंच करें, क्या आप लोग लेना पसंद करोगे?